आज इस वीडियो के अंदर हम आपको एक कमाल के ट्रिक के बारे में बताएंगे। ट्रिक ऐसी है कि आज इस वीडियो को देखने के बाद आप सीख जाएंगे कि आखिरकार कैसे पता किया जाता है कि hamare mobile number se kitne email id अभी तक banaye gaye hain. अगर आप पता करना चाहते हैं कि hamare number se kitne email id banaye gaye hain तो आप आसानी से पता कर सकते हैं, कोई भी आपको परेशानी नहीं मिलेगी। बस आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपना जीमेल अकाउंट ओपन करना है। जो आपका ये जीमेल अकाउंट है इसे आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद अपनी आईडी पर क्लिक करना है। आईडी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा आपको एक ऐड अनदर अकाउंट और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा गूगल का एक ऑप्शन और आपको गूगल पर क्लिक करना है। जैसे आप गूगल पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना स्क्रीन लॉक डाल देना होगा, जो भी आपका स्क्रीन लॉक हो। उसके बाद इस तरीके से आपका यहाँ पर एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप अपने mobile number से अपने सारे email id को पता कर सकते हैं कि hamare mobile number को यूज करके kitne email id banaye gaye hain. लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ एक और जानकारी होना चाहिए, जैसे कि आपका mobile number हो गया वो तो आपके पास होगा, लेकिन आपका नाम क्या है, क्योंकि जब आपका email id बनाया जाता है तो वहाँ पर कोई नाम भी डाला जाता है। जैसे अगर हम यहाँ पर आपको दिखाएं हमारे email id हैं इस वाले मोबाइल में, तो जितने सारे email id हैं सारे के सारे email id पर हमारा नेम कोई ना कोई है। जैसा कि हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं shivam pal, shivam pal technical, shivam pal tech, देखो एक ये है हमारा इस नाम से और एक यहाँ पर ये दिख रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर ये दिख रहा है। तो किसी ना किसी नाम से बनाए जाते हैं आपके email id. तो यहाँ पर आपको बस यही चेक करना पड़ेगा कि आपका किस नाम से बनाया गया है, कहीं आपके ही नाम से तो नहीं बनाया गया है। तो यहाँ पर मिलेगा फॉरगेट ईमेल, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना mobile number इंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बोल रहा है कि फ़ोन नंबर और ईमेल, अगर आपको ईमेल पता है तो आप ईमेल डाल देना, क्योंकि हमें तो पता ही करना है, ईमेल तो पता नहीं है। तो हम यहाँ पर mobile number को डालेंगे। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर क्या करते हैं कि mobile number इंटर करते हैं हम अपना वाला mobile number को एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद अब यहाँ पर आपको मिलेगा एक नेक्स्ट बटन और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपसे पूछा जाएगा कि आपका नाम क्या है, तो हमारा नाम तो है shivam pal, तो हम यहाँ पर अपना नेम डालेंगे शिवम। उसके बाद यहाँ पर डालेंगे अपना लास्ट नेम में पाल, जो भी आपका हो आप अपना डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे तो इस नाम से जितने सारे email id banaye gaye होंगे सारे के सारे email id आपको अभी दिखाई दे जाएंगे। बस आपको इसे वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई का मतलब कि आपके mobile number पर एक ओटीपी जाएगा, उसके बाद वो ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना पड़ेगा। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं, hamare mobile number पर अभी एक ओटीपी आ जाएगा। तो हमारे पास आ चुका है, जो ओटीपी आया हुआ है वो है उनतीस तिरानवे चौरासी। तो हम यहाँ पर डालेंगे उनतीस तिरानवे चौरासी और नेक्स्ट, जिससे हमारा mobile number वेरीफाई हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे नाम से kitne email id यहाँ पर बनाए गए हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पर एक email id ये बना हुआ है, एक हमारा ये वाला email id बना हुआ है, एक हमारा ये वाला email id बना हुआ है। तो ऐसे आप पता कर सकते हैं कि आपके नाम से और आपके mobile number का यूज करके कितने सारे email id banaye gaye hain. अगर आपके फैमिली मेंबर में किसी का भी कोई भी नाम है और आप चेक करना चाहते हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे ही mobile number से उनका भी email id बना हो, तो जहां पर मैंने अपना नेम डाला है वहां पर आप अपने फैमिली मेंबर का नेम डालकर चेक कर सकते हैं। अगर आपका फैमिली मेंबर ने आपके mobile number को यूज करके वह अपने नाम से email id बनाया होगा तो वो भी आपके सामने आ जाएगा। जैसे मैंने डाला था Shivam Pal, हो सकता है कि आपके फैमिली मेंबर में किसी का नाम होगा सत्यम पाल, राहुल, कुछ भी होगा, तो वो आप डालकर चेक करना। अगर उसका नाम आ जाता है, यहाँ पर email id आ जाती है, तो आप समझ जाना कि आपके mobile number से उसने भी email id बनाया हुआ है। तो मैं आशा करूंगा आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे और मैंने समझाने की आपको पूरी कोशिश की है और आपको वीडियो पसंद भी आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो यार लाइक कर सकते हैं और हाँ, वीडियो अगर आपने पूरा ध्यान से देखा हुआ है तो इसके लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।